नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 6 अगस्त 2024 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी मंगल देव को नमन कर मंगल की कामना करते हुए चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज मंगलवार है, श्रावण मास शुक्ल पक्ष की आज द्वितीया तिथि है जो रात्रि सात बजकर के बावन मिनट तक है और इसके पश्चात तृतीया है। मघा नक्षत्र शाम पांच बजकर के चवालीस मिनट तक और इसके पश्चात पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र है। वरियान योग बालव करण है। बात हुई panchang की। चंद्रमा आज सिंह राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के अड़तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के तीस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल दोपहर तीन बजे से शाम साढ़े चार बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। होश उड़ जाएंगे आपके जब आप जानेंगे अपनी जन्म कुंडली में छुपे एक अद्भुत पावर को। राजा बनाने वाले योग तो आपने बहुत सुने होंगे, पर आज जिस योग की मैं चर्चा करूने, करने जा रहा हूं वो कोई राजयोग नहीं है। उसको ऐसा कोई राजयोग जैसा नाम नहीं दिया गया, परंतु मैं कह सकता हूं कि वो अपने आप में बेहद अभूतपूर्व और किसी राजयोग से कम भी नहीं है। आज का दिव्य महाप्रयोग बड़ा ही दिव्य है, अद्भुत है। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, साथ ही साथ 11 अगस्त दिन रविवार के मुहूर्त की भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की।
मंगल और गुरु युति बनाकर वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं सूर्य कर्क में है। चंद्रमा, शुक्र और बुध ये तीन ग्रह युति बनाकर सिंह राशि में संचरण कर रहे हैं। केतु कन्या में और शनिदेव कुंभ में वक्र अवस्था में, तो वहीं राहु मीन में। यह है ग्रह स्थिति। प्रिय दर्शकों, गोचर कुंडली में बुध भी वक्री हो चुके हैं और शनिदेव वक्री पहले से ही हैं, तो ये दोनों ग्रह वक्री स्थिति में हैं और चंद्रमा आज मघा नक्षत्र, केतु के नक्षत्र में, शाम को शुक्र के नक्षत्र में जाएंगे। तो मघा नक्षत्र में, केतु के नक्षत्र में संचरण करे चंद्रमा आपको किस तरह से प्रभावित करने वाले हैं, ये बाकी की ग्रह स्थितियां आपको किस तरह से प्रभावित करने वाली हैं, कौन सी राशियां हैं जिनके लिए आज का ये दिन बेहद खास सिद्ध होने वाला है और कौन सी राशियां हैं जिन्हें आज बेहद सावधान रहने की आवश्यकता है, कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ कर लेने चाहिए और कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से आज बचना चाहिए। मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए किस ग्रह के विशेष प्रभाव में रहने वाले हैं आप, कौन सा वो स्नान है, कौन सा वो दान, कौन सा वो उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं, इन सभी विषयों पर चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपकी जन्म राशि के आधार पर है। यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की। 11 अगस्त दिन रविवार, दक्षिण दिशा की यात्रा आप कर सकते हैं। प्रसूति का स्नान का मुहूर्त, दीक्षा ग्रहण करने का मुहूर्त, तो वहीं लाल रंग का वस्त्र धारण करना है तो उसका मुहूर्त, बीज बपन, धान काटने का मुहूर्त, बच्चा गोद लेने का मुहूर्त, तो वहीं आवेदन पत्र लिखना है ऑनलाइन या ऑफलाइन तो उसका मुहूर्त। औषधि सेवन करना चाहते हैं, याद रखिएगा ये औषधि सेवन का जो मुहूर्त है ये अपने आप में बहुत मायने रखता है। किसी भी तरह के रोग से ग्रसित हो, आपका इलाज पहले से ही चल रहा हो, कोई मतलब नहीं। ये जो समय मुहूर्त मैं बता रहा हूं आज से ठीक पांच दिन बाद का है। इस समय विशेष में किसी आयुर्वेदज्ञ से, वैद्य जी से या किसी होम्योपैथ के डॉक्टर से जाकर के अथवा अपनी अंग्रेजी दवा को ही फिर से एक बार यहां से प्रारंभ करिए। और वाहन क्रय, ये सभी मुहूर्त प्रातः सात बजे से लेकर के प्रातः आठ बजकर के पंद्रह मिनट के बीच सिंह लग्न में प्राप्त हो रहे हैं। कोई ऑपरेशन आपको कराना है, शल्य कर्म, तो उसके लिए जो मुहूर्त मिल रहा है दोपहर तीन बजकर के एक मिनट से शाम साढ़े चार बजे के बीच धनु लग्न में।
तो ये ठीक आज से पांच दिन बाद के मुहूर्त हैं, जो भी आपके काम के मुहूर्त हैं उन्हें आप नोट करके रखिए और उस दिन जब ये समय आपके लिए आएगा आप अपना ये कार्य संपन्न कर लीजिएगा। दिव्य महाप्रयोग की ओर लेकर के आपको चलूं उससे पूर्व बता दूं, यदि आपकी दिलचस्पी ज्योतिष में है, ज्योतिष सीखना चाहते हैं, ज्योतिषी बनना चाहते हैं, ज्योतिष की गहराई में उतरना चाहते हैं, ऋषियों की इस विद्या को सीखकर अपने जीवन को सुखद बनाना चाहते हैं, बहुत सहज और सरल है। इस प्लेलिस्ट को देखिए। ये जो लिंक मैंने अभी अभी आपके साथ शेयर किया, ये एक प्लेलिस्ट है ओनली एस्ट्रोलॉजी। ये मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। इस प्लेलिस्ट के सभी नए पुराने वीडियोज एक एक करके देख लीजिए और विश्वास मानिए आप ज्योतिषी बन जाएंगे। चलिए चलते हैं दिव्य महाप्रयोग की ओर। प्रिय दर्शकों, समय समय पर मैंने बहुत से राजयोग की चर्चा आपके सम्मुख रखी है, बहुत से योगों की चर्चा की है। आज जिस योग की चर्चा करने जा रहा हूं ये कोई राजयोग नहीं है। संभव है आपकी जन्म कुंडली में हो, संभव है अगर सौ लोग की बात मैं करूं तो सौ लोगों में से चालीस लोगों की कुंडली में, पचास लोगों की कुंडली में यह योग मिल जाएगा। ये कोई सामान्य योग नहीं है, ये अपने आप में आपको असाधारण बना देता है। मैं अगर इसे ऐसे कहूं कि ये किसी राजयोग से भी ज्यादा बली है, ज्यादा श्रेष्ठ है। कैसे? आइए पहले सूत्र सुनिए। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में गंडमूल नक्षत्र, आप इनके बारे में तो जानते हैं, ये छह हैं, तीन केतु के और तीन बुध के। ये अश्विनी है, मघा है, मूल है। अब राशि के हिसाब से देखें तो मेष में आता है, सिंह में आता है और धनु में आता है। तो वहीं बाकी के जो तीन हैं बुध के, वो आश्लेषा, ज्येष्ठा और रेवती हैं और ये क्रमशः कर्क, वृश्चिक और मीन में आते हैं। यानी दो, तीन अग्नि तत्वीय राशियों के अंदर और तीन जल तत्वीय राशियों के अंदर। प्रिय दर्शकों, गंडमूल नक्षत्र में जब कोई बच्चा जन्म लेता है तो कई तरह की बातें कही जाती हैं, उसकी शांति कराई जाती है। और यह भी कहा गया, कई जगह मैंने इसकी भी चर्चा आपके सम्मुख रखी है कि मूल नक्षत्र में पैदा हुए बच्चे प्रारंभिक दौर में थोड़े कष्ट में रहते हैं, लेकिन जैसे जैसे अपने उम्र के पड़ावों को वो पार कर लेते हैं, अरिष्ट को, विशेष करके जीवन का जो बाल आठ वर्ष का बाल अरिष्ट का समय है, उसे जब वो काट लेते हैं तो बहुत से ऐसे बड़े लोग हुए हैं जिन्होंने समाज को नई दिशा दी है। बड़े लोग तो धन से भी होते हैं, ऐसे लोग जिन्होंने समाज को नई दिशा दी है। सबसे प्रचलित नाम अभुक्त मूल का बाबा तुलसीदास का ही आ जाता है। और भी बड़े बड़े संत जो है इसी मूल नक्षत्र में हुए हैं। ये कोई आम नक्षत्र नहीं होता, इसमें पैदा बच्चे बेहद खास होते हैं। अब आज का सूत्र क्या है उसे ध्यान से सुनिए। प्रिय दर्शकों, इन्हीं नक्षत्रों में मंगल, बुध या राहु, बस यही तीन ग्रह, ध्यान से सुनिए और समझिए। इन्हीं नक्षत्रों में, इन्हीं छह नक्षत्रों में मंगल, बुध और राहु, इनमें से कोई ग्रह हो और इन ग्रहों पर गुरु या सूर्य की दृष्टि पड़ जाए, अब जाहिर सी बात है सूर्य अगर बुध होंगे तो सूर्य की दृष्टि तो पड़ नहीं सकती है, एक। नंबर दो, अगर बुध राहु की बात अगर करें तो आप कहेंगे कि गुरु की दृष्टि पड़ेगी तो चांडाल योग बनेगा, सूर्य की दृष्टि पड़ेगी तो ग्रहण योग बनेगा। जी बिल्कुल बनेगा, बिल्कुल बनेगा। परंतु एक बात सदैव ध्यान रखिए कि बड़े से बड़ा समाज का सुधारक, पथ प्रदर्शक, क्या उनका जीवन कोई आम रहा है? आप बाबा तुलसीदास के जीवन को कोई आम जीवन, तो मैं अभुक्त मूल की चर्चा कर रहा हूं उनके, मैं एक उदाहरण दे रहा हूं। आप कोई भी ऐसे एक व्यक्ति को उठा लीजिए जिन्होंने समाज को नई दिशा दी है। राम जी का जीवन आम था क्या? भगवान कृष्ण का जीवन आम था क्या? भगवान बुद्ध का जीवन आम था क्या? उनके जीवन में भी बहुत संघर्ष और बहुत बहुत कठिनाइयां, बहुत परेशानियां, मार्ग में पग पग पर रोड़े थे, तब हम उन्हें आज भगवान का दर्जा देते हैं। तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि इसके चलते परेशानियां नहीं आएंगी, अलग विषय है। परंतु फिर से सुनिए इस सूत्र को, इन छह नक्षत्र जो गंडमूल नक्षत्र हैं, इन्हीं नक्षत्रों में पहला ग्रह है मंगल, दूसरा ग्रह है बुध, तीसरा ग्रह है राहु। इनमें से कोई एक ग्रह हो और उस पर गुरु या सूर्य की दृष्टि हो, जैसा कि मैंने कहा अब मंगल है तो मंगल पर गुरु की दृष्टि हो सकती है, पर बुध पर, मंगल पर सूर्य की भी दृष्टि हो सकती है, पर बुध पर सूर्य की दृष्टि तो नहीं हो सकती, पर गुरु की दृष्टि हो सकती है। राहु पर गुरु और सूर्य दोनों की दृष्टि हो सकती है। ये एकमात्र ऐसा योग है जो जातक की तकदीर को बदल सकता है, अथवा हम ये कहेंगे, ये कहना गलत हो जाएगा। जब मैंने ऐसे पहले ही कहा कि ये कोई राजयोग नहीं है, तो ये नहीं कह सकते कि जातक की तकदीर को बदलेगा, बल्कि आप इसे ऐसे कहिए कि जातक अपने तकदीर को खुद बदल देगा। अब आप फिर से वही है कि हो सकता है आपकी कुंडली में ये योग हो, ये योग आपकी कुंडली में हो, 100 में से 50 कुंडली में ये योग मिल जाएगा। पर ये विषय थोड़ा ज्योतिष का यहीं पर आकर के एक मामला फंस जाता है कि जब हम एक सामान्य सा राशिफल के अंतर्गत किसी सूत्र की चर्चा कर रहे हों, उसका बृहद विश्लेषण न कर रहे हों, तो अब लगता है कि भाई बहुत सारे लोगों की कुंडली में मिल जाएगा। अब इसमें और गहराई है, परंतु आप मोटा मोटा इतना जान लीजिए कि ये योग अगर आपकी कुंडली में है तो ये आम नहीं है। हाँ, अब बारी आती है कि जिन तीन ग्रहों की मैंने चर्चा की है, मंगल और बुध और राहु की, वो किस भाव में है। असल में देखा जाए तो जन्म कुंडली के बारह भाव हैं, अर्थात पूरा ब्रह्मांड, पूरा आकाश यही बारह भाव में बटा हुआ है। अब उनमें से बारह भावों में हमारे रिश्ते हैं, हमारे जीवन के अंग हैं, सब कुछ इसी से जुड़ा हुआ है। अब उसमें भी ये देखना है कि वो किस भाव में। अब मान लिया जाए कि लग्न में ही ऐसी स्थिति पड़ रही है, ऐसी स्थिति पंचम में पड़ रही है, ऐसी स्थिति नवम में पड़ रही है। मूलतः लग्न को रख लीजिए, लग्न अर्थात आप, तो इसका मतलब है जातक अपने तकदीर को बदलने के लिए जन्म ही ऐसा लेगा। उसके पास बुद्धिमत्ता, उसका ज्ञान, अभूतपूर्व एक क्षमता, उसकी अभूतपूर्व क्षमता जन्मजात उसके अंदर विद्यमान पाई जाएगी।
जिसके चलते वो जहां भी रहेगा, जिसके साथ रहेगा, जो उसके करीब आएंगे, जो उसके संपर्क में आएंगे। देखिए, एक योग होता है कि आप खुद बड़े बन गए। हालांकि ऐसा नहीं है कि जब आप बड़े बनते हैं तो आपके आसपास के साथ के लोग भी, आपके परिवार वाले, आपके साथ के लोग भी बड़े नहीं बन जाते, बन जाते हैं। लेकिन कुछ योग ऐसे होते हैं जो केवल आपके परिवार तक सीमित नहीं होता। कुछ योग ऐसे होते हैं जो समाज को दिशा देने वाली होती है। ये योग ऐसा ही है, आप केवल परिवार वालों को दे देंगे, ये योग उसका नहीं है। ये योग ऐसा है कि आपके संपर्क में जो आता जाएगा सबकी जिंदगी निखरती और बनती चली जाएगी। तो आप कहेंगे कि ऐसा बहुत सारे लोग हैं जो आज लोगों की जिंदगी को बदल रहे हैं। हाँ बिल्कुल, मैं तो अभी तो कह रहा हूं कि सूत्र ऐसा नहीं है कि पचास कुंडलियों में नहीं मिल जाएगा, बिल्कुल मिल जाएगा। और ये योग है तो आपके पास वो क्षमता है। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज पंचम में है और ये चंद्रमा केतु के नक्षत्र में है। सबसे पहले आपको मैं कुछ उपाय बताता हूं, इन उपायों को करिए। आज तीन काली मिर्च ले लीजिए और उसको खाली पेट मिश्री के साथ उसका सेवन करिए। खाली पेट आपको करना है, बाकी दिन ठीक होगा आपका। इससे कोई बड़ा परिवर्तन करने का विचार मन में है तो कर सकते हैं। और जो भी योजना आज आपने बना रखी है उसको केवल मन में रखिए, मन में मत रखिए, उस पर काम शुरू कर दीजिए। और सबसे जरूरी बात, आज काम करिएगा, बात कम। आंख और कान खुले रखिए, चुप रहने का प्रयत्न करिए और काम करिए। जिस कार्य में हाथ लगाएंगे वही कार्य आपका सफल हो जाएगा। मकान वाहन खरीदने की इच्छा है तो आपकी इच्छा पूरी हो जाएगी। अचल संपत्ति से संबंधित कार्यों को करने के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। किसी से मीटिंग है, मुलाकात है, आज के लिए दिन बहुत बढ़िया है। और कोई बड़ा निवेश इत्यादि करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। परंतु हर जगह पर जहां जरूरत ना हो वहां बोलने से आज बचना है, क्योंकि गलत जगह पर गलत बात कह के आज आप फंस जाएंगे। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। जीवन साथी से किसी न किसी बात को लेकर के अनबन होगी, हालांकि शाम होते होते सब सुलह हो जाएगा। विद्यार्थियों के लिए दिन खास है और स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो माता के स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ी चिंता हो सकती है। लकी अंक आपके लिए आज नौ, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। निवेश इत्यादि करते हैं अवश्य करिए। वृषभ के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके चतुर्थ में। अब देखा जाए तो चंद्रमा केतु के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। प्रातःकाल एक टुकड़ा अदरक का लेकर के उसे अपने मुंह में रख करके उसका रस ग्रहण करिए। मंगल के प्रभाव में इससे वृद्धि होगी और आपके अंदर एक नई ऊर्जा, नई शक्ति का संचार होगा। पेट जन्य रोग से आपको मुक्ति मिलेगी और भेड़ चाल से आप बाहर हो जाएंगे। अर्थात जो चीज ठान लेंगे करने के लिए वो पूरा भी कर लेंगे। कार्यक्षेत्र में कार्यक्षेत्र में अगर देखा जाए तो आज आपका अंदाज बदला बदला सा होगा। आपके इस अंदाज से अधिकारी वर्ग भी परस्पर जो है संतुष्ट होगा और जहां आपके काम से लोग असंतुष्ट रहते थे, परेशान रहते थे, वो भी आज आपसे संतुष्ट होंगे। पर अपना व्यवहार जरा संयमित रखिएगा। अति उच्छृंखलता भी आज आपको नुकसान पहुंचाने वाली है, तो कार्यस्थल पर शांत रहने का प्रयत्न करिएगा। अपनी ऊर्जा का सही ढंग से इस्तेमाल करिएगा। भाइयों से, मित्रों से जरूरत पड़ने पर आर्थिक मदद मिल जाएगी। वैसे हर दृष्टिकोण से आज का दिन आपके लिए बढ़िया है। माता के साथ किसी बात को लेकर के अनबन हो गई थी तो वो दूर हो जाएगी और माता से धन संबंधी सहयोग आपको मिलेगा। दाम्पत्य जीवन में या प्रेम संबंध में कोई गलतफहमी उत्पन्न हो गई थी या मित्रों के साथ, मित्र के साथ गलतफहमी उत्पन्न हो गई थी, यानी जहां भी गलतफहमी उत्पन्न हुई थी वो गलतफहमी दूर हो जाएगी। शाम होते होते स्थिति और अच्छी हो जाएगी। लव लाइफ के मामले में दिन को ठीक कहूंगा। विद्यार्थियों को थोड़ा संशय आज मन में रहेगा, पढ़ाई में मन में से लगेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं, पर थोड़ा संशयात्मक है दिन इस मामले में। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो माता के स्वास्थ्य का ख्याल रख लीजिएगा। लकी अंक दो, लकी कलर हल्का लाल है। निवेश करिए। मिथुन के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज तीसरे में संचरण कर रहे हैं। अब देखा जाए तो केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण बहुत बढ़िया है। दिन दस बार आज गायत्री मंत्र का जप करिए, सूर्य का प्रभाव इससे बढ़ेगा और आपका मन मस्तिष्क सब सक्रिय हो जाएगा। और केवल सक्रिय नहीं होगा, आज आप जो पाना चाहेंगे, जो करना चाहेंगे, जो हासिल करना चाहेंगे वो हासिल कर लेंगे। आपकी महत्वाकांक्षा पूरी होगी। दिन अच्छा है। मित्र आपके लिए मददगार साबित होंगे। यात्रा आपके लिए लाभप्रद होगी। धन संबंधी मामलों में जो भी चिंता थी वो चिंता दूर होगी। ऑफिस में कोई बड़ी उपलब्धि आपके नाम होगी। आज जोखिम भरा कार्य भी आप कर सकते हैं, पर किसी को पैसा उधार मत दीजिएगा, ये जोखिम आप मत उठाइएगा। बाकी जो भी है, जो भी कार्य जोश के साथ करिए और हर तरह का कार्य आज आपका पूरा होने वाला है। जीवन साथी से जरा सचेत रहिएगा। जीवन साथी से किसी पुरानी बात को लेकर के अनबन हो सकती है, इसका संबंध पर बुरा प्रभाव पड़ेगा। विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत के अनुकूल परिणाम मिलने वाला है। स्वास्थ्य के मामले में रोग से मुक्ति मिलेगी। बाकी लकी अंक आपके लिए दो और लकी कलर हल्का पीला है। निवेश आप भी करिए। बात कर्क की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज द्वितीय भाव में, केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। आज सबसे पहले तो खाली पेट तीन काली मिर्च लेकर के मिश्री के साथ उसका सेवन करिए और जहां भी रहिए एक मूल मंत्र याद रखिए। जो कमजोर वर्ग है या जो आपके नीचे काम करने वाले लोग हैं, आपके घर में जो काम करने वाले लोग हैं, उनकी मदद करिए। हो सके तो उनको कुछ खाने पीने के लिए दीजिए, उनको खिलाइए पिलाइए, यानी उनको संतुष्ट करिए। इससे आपको बड़ा फायदा मिलेगा। ऑफिस हो, फील्ड वर्क हो, जो भी आपके महत्वपूर्ण कार्य हैं सभी कार्य बनेंगे। धैर्य के साथ आप अपने सभी कार्य करते चले जाइए। दिन हंसी खुशी बीतने वाला है। आपके सारे निजी काम एक करके पूर्ण हो जाएंगे। अधिकार क्षेत्र में आपकी वृद्धि, माता पिता से मान सम्मान प्यार मिलेगा। विवाद से बचना होगा और योजनाबद्ध ढंग से काम करना होगा। प्रेमियों के लिए आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। प्रेमी की भावनाओं का सम्मान करिए और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी देखें तो कहीं कोई दिक्कत नहीं दिखाई पड़ रही है। और विद्यार्थियों के लिए भी आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा, यानी कुल मिलाकर के देखें तो दिन अच्छा है, कहीं कोई विशेष परेशानी नहीं दिखाई पड़ती। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। निवेश आप करिए। बात सिंह की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि पर और देखा जाए तो केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। आज गायत्री मंत्र का कम से कम दस बार, कम से कम, अधिक से अधिक जितना आप कर सकते हो, इससे आपको फायदा मिलेगा। धैर्य के साथ काम करिए। भुवन भास्कर को अर्घ्य देंगे तो और अच्छा रहेगा आपके लिए। सोचे हुए काम वक्त पर होंगे। स्वास्थ्य का आपने ख्याल रखिएगा। पिता से किसी भी तरह की अनबन की स्थिति हो गई थी पहले तो आज माफी मांग लीजिए, बातचीत कर लीजिए, पिता का सम्मान करिएगा। और किसी भी तरह के कानूनी दस्तावेज पर हस्ताक्षर करना है तो उसके लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। वाहन खरीदने की योजना आपने बना रखी है तो खरीद सकते हैं। और किसी बड़े संकट में फंसे हुए थे तो उससे मुक्ति मिलेगी। मकान, भूमि, प्लॉट से संबंधित कार्यों को करने के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। व्यवसायियों के लिए आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। और कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। ऋण लेने की योजना आपने बना रखी है तो योजना आपकी सफल होगी। जीवन साथी का साथ मिलेगा। जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने की सोच रहे हैं तो जा सकते हैं। मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों के लिए दिन विशेष शुभ है। कोई विशेष विशेष प्रतियोगी परीक्षा इत्यादि दे रहे हैं तो वहां भी आपको सफलता मिलने वाली। सिर दर्द से राहत मिलेगी। यानी कुल मिलाकर के दिन अच्छा है। लकी अंक आपके लिए आज पांच है और लकी कलर आपके लिए आज पीला। निवेश अवश्य करिए। बात कन्या की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से बारहवें में, केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। आज प्रातःकाल अपने खाने में से थोड़ा सा अंश कुत्ते को दीजिएगा और एक अदरक का टुकड़ा अपने मुंह में रखिएगा, इससे आपको फायदा मिलेगा। किसी को धन उधार मत दीजिएगा। कॉन्फिडेंस में अगर कमी महसूस हो रही है तो आज हनुमान जी का दर्शन कर लीजिएगा और जो आपके शुभचिंतक हैं उनसे राय मशवरा कर लीजिएगा। वैसे मित्र की सहायता से भी आज आपको फायदा होगा। सरकारी कर्मचारी हैं तो आज का दिन आपके लिए विशेष शुभ रहने वाला है, क्योंकि उच्चाधिकारियों से सहयोग मिलेगा। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापारिक दृष्टिकोण से आज का दिन बहुत बढ़िया है। एक एक करके कदम आप अपने बढ़ाते चले जाइए, इनकम में वृद्धि होगी, फायदा मिलेगा। पद और कद दोनों बढ़ता दिखाई पड़ रहा है। राजनीतिज्ञों के लिए राजनीतिज्ञों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। आपके क्षेत्र में उन्नति दिखाई पड़ रही है। तो वहीं मीडिया के फील्ड से जुड़े हुए हैं तो समझ लीजिए आज का दिन खास है। अपनी बातों से किसी को भी आप प्रभावित कर लेंगे। प्रेमियों के लिए भी दिन बेहद शुभ और दाम्पत्य जीवन के दृष्टिकोण से देखें तो कहीं कोई संशय नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। कंप्यूटर फील्ड के विद्यार्थियों के लिए आज के दिन को मैं बहुत श्रेष्ठ कहूंगा, बहुत अच्छा रहने वाला है दिन। और स्वास्थ्य के मामले में अगर पहले से ही आपको पेट जन्य रोग की संभावना रही या पेट जन्य स्थिति, पेट जन्य कोई कष्ट रहा है तो आप जरा ध्यान रखिएगा। मसालेदार भोजन से आज आपको बचना है। लकी अंक आपके लिए आज छह है और लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन। और निवेश अगर आप कर रहे हैं तो जानकार की राय से करिए।
बात तुला की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से लाभ में, केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। आज तुलसी जी की आराधना करिए, तुलसी जी में जल अर्पित करिए, एक घी का दिया उनके सम्मुख जलाइए। बाकी दिन अच्छा है, हंसी खुशी बीतने वाला है। जो भी आपके जरूरी काम है सब बनेंगे। आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी। जो आपसे नाराज थे वो भी आज आपसे संतुष्ट होंगे। मन में किसी प्रकार की कोई चिंता बेचैनी थी वो सब दूर होगी। भाग्य अच्छा है सो फायदा मिलेगा, लाभ के योग बनेंगे। कोई नया व्यापार शुरू करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। पार्टनरशिप में कोई नया कार्य शुरू करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। हालांकि स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी देखने को मिलेगी। यात्रा कर सकते हैं, यात्रा आपके लिए बेहद फायदेमंद है, भाग्य अनुकूल बना रहेगा। जो लोग साझेदारी में कोई नया व्यापार शुरू करने की सोच रहे हैं कर सकते हैं। लड़ाई झगड़ा वाद विवाद इन सबों से जितना हो सके दूरी बनाकर रखिएगा। दिन अच्छा है और इस दिन का केवल और केवल फायदा अपने विकास में आपको लगाना चाहिए। जीवन साथी का साथ मिलेगा। जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने की सोच रहे हैं तो जा सकते हैं। मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थियों के लिए आज के दिन को मैं श्रेष्ठ कहूंगा और बाकी जो प्रतियोगी परीक्षा के विद्यार्थी हैं उनके लिए भी दिन श्रेष्ठ है। स्वास्थ्य के मामले में कोई विशेष परेशानी नहीं, हाँ थोड़ी परेशानी आएगी जरूर, लेकिन ये इतनी चिंता की बात नहीं है। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए स्काई ब्लू है। निवेश आप अवश्य करिए। तो वहीं वृश्चिक के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से दसम का संबंध, केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। प्रातःकाल एक यूकेलिप्टस का पत्ता आपको अगर प्राप्त हो तो अपने पास उसे रख लीजिएगा और अपने भोजन में से थोड़ा सा अंश निकाल करके कुत्ते को दे दीजिएगा। ये उपाय आपके काम आ जाएगा, बस इतने से काम बन जाएगा। मन के भटकाव पर नियंत्रण रखिएगा और किसी भी बात पर ज्यादा प्रतिक्रिया देने से बचिएगा। आज बहुत जोर जोर से बोलने से भी आपको बचना चाहिए, क्योंकि आज आपकी बात से लोगों को अलग ही आभास होगा। आप मीठा भी बोल रहे हो, प्रेम से भी बोल रहे हो, मीठा तो जोर जोर से कोई नहीं बोलता, पर प्रेम से भी बोल रहे हो तो सामने वाले को लगेगा आप लड़ाई के मूड में हैं। तो आज आपकी भाव भंगिमाएं और आपकी बातें एक दूसरे से मैच नहीं करने वाली हैं, तो सामने वाला अर्थ का अनर्थ करेगा। सो आप जरा सोच समझ करके और वाणी को दबा करके रखने का प्रयत्न करिएगा। ज्योतिष के फील्ड से जुड़े हुए हैं तो दिन बढ़िया है। व्यवसायियों के लिए आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। लेन देन के मामले में आपको सावधानी रखनी है और सबसे जरूरी बात, किसी से उलझिएगा मत। परिवार के मध्य कलह की स्थिति है तो उसमें सुधार होगा, पर अपने गुस्से पर आपको कंट्रोल रखना होगा। विद्यार्थियों के लिए दिन ठीक है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो श्वास जन्य रोग की संभावना दिखाई पड़ रही है। लकी अंक आपके लिए आज तीन और लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश करिए। धनु के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज षष्ठ में है, राशि से आपके आज नवम में है और ये चंद्रमा आज केतु के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। आज तुलसी जी के, के घर में तुलसी जी हैं तो उनके जड़ में थोड़ा दूध अर्पित करिए और एक घी का दिया उनके सम्मुख जला दीजिएगा, बस इसी से आपको फायदा मिलेगा, भाग्य का साथ मिलेगा, योजना आपकी सफल होगी। और किसी बात को लेकर के चिंता थी, विशेष करके स्वास्थ्य से संबंधित कोई ऐसी चिंता थी, वो चिंता आपकी दूर होगी। जहां भी रहिए एक मूल मंत्र याद रखिए, सबके साथ तालमेल बिठा करके और तब काम करिए। समझदारी के साथ काम करेंगे तो आपको विशेष फायदा मिलेगा। किसी भी तरह के कागजात पर हस्ताक्षर इत्यादि करने से पहले कागजात को अच्छे से पढ़ लेना अच्छा होगा। कार्यक्षेत्र में मामूली विवाद की स्थिति उत्पन्न होगी, पर इससे आपको कोई नुकसान नहीं होने वाला है। कुल मिलाकर के दिन फायदा दिलाने वाला है। जीवन साथी के साथ संबंध मधुर होगा, जीवन साथी से सहयोग भी मिलेगा और जीवन साथी से अगर बातचीत आप करें तो किसी तरह की कोई उलझन या परेशानी हो तो वो भी सुलझ जाएगी। प्रेमियों के लिए दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा। नए प्रेम प्रसंग की शुरुआत दिखाई पड़ रही है। प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। प्रेमी से मान सम्मान प्राप्त होगा और मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थियों को आसानी से सफलता मिलेगी। तो कुल मिलाकर के दिन बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। तनाव और थकान से जूझ रहे थे तो इससे भी थोड़ी राहत आपको मिल जाएगी। लकी अंक आपके लिए आज आठ है और लकी कलर आपके लिए आज हल्का पीला है। निवेश कर सकते हैं। बात मकर की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज अष्टम में है। केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। आज दस बार गायत्री मंत्र का जप करिएगा। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिएगा और भोजन में से थोड़ा सा अंश निकाल करके कुत्ते को दे दीजिएगा। बस यूं समझ लीजिए कि दिन आपका बढ़िया हो जाएगा। सोचे हुए सारे काम थोड़े विलंब से होंगे पर पूरे होंगे। आसपास के लोग आपके लिए पूरी तरह से सहयोगी होंगे। तो वहीं कार्यक्षेत्र में आज आपके मान सम्मान में वृद्धि, आपके कार्य की तारीफ की जाएगी। कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। परिवार के सदस्यों का सहयोग मिलेगा। संतान पक्ष से कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी। संतान से कोई अपेक्षा थी आपकी, वो अपेक्षा आपकी पूरी होने वाली है। पर सबसे जरूरी है जिसका आपको जरूरी बात जिसका आपको ख्याल रखना है वो है आपका स्वास्थ्य। अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, अपने आप को समय दीजिए। स्वास्थ्य में यदि कोई परेशानी है तो उसे ठीक करने का प्रयत्न करिए। दाम्पत्य जीवन सुखद है। प्रेमियों के लिए दिन को अच्छा कहा जाएगा। व्यापारियों के लिए दिन बहुत बढ़िया है। निवेश भी सावधानी के साथ कर सकते हैं, हालांकि कोई बहुत बड़ा निवेश मत करिएगा। निवेश के मामले में थोड़ी सावधानी जरूरी है। जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव मिलेगा। और इंजीनियरिंग के फील्ड से जो लोग जुड़े हैं, आईटी फील्ड से जुड़े जो लोग जुड़े हुए हैं, उनके लिए दिन बहुत बढ़िया। श्वास जन्य रोग, मौसमी बीमारियों की के खतरे से आप जूझ सकते हैं, तो यहाँ सावधानी बरतिएगा। लकी अंक आपके लिए आज पांच और लकी कलर हल्का हरा है। निवेश जानकार किराए से करेंगे तो अच्छा रहेगा, या छोटा अमाउंट बड़ा अमाउंट न लगाएं।
कुंभ के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से सप्तम में होना, देखा जाए तो ये चंद्रमा आज केतु के नक्षत्र में संचरण करें। प्रातःकाल एक अदरक का टुकड़ा खाली पेट अपने मुंह में रख करके उसका रस चूसिएगा और एक यूकेलिप्टस का पत्ता अपने पास पूरे दिन रखिएगा, इससे फायदा मिलेगा। जो भी चिंता, बेचैनी, मानसिक अशांति थी उससे आपको बाहर निकलने का अवसर मिलेगा या सहयोग मिलेगा इन उपायों से। और सबसे जरूरी बात, सबके साथ आज प्यार से पेश आइए, विनम्रता से पेश आइए, आपके सभी काम इसी से बनेंगे। और यात्रा कर रहे हैं तो बहुत सावधानी के साथ करिए। वैसे तो आपके सभी काम सुचारू ढंग से चलते दिखाई पड़ रहे हैं। राजनीतिज्ञ हैं तो आज का दिन बहुत खास है आपके लिए। आमदनी में भी वृद्धि के योग है, हालांकि खर्च में भी वृद्धि दिखाई पड़ रही है। तो कार्यस्थल पर आपको सहयोग मिलेगा, बस आक्रामक मत होइएगा। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। विद्यार्थियों के लिए भी आज के दिन को अच्छा कहा जाएगा। आलस्य से आपको बचना होगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य के मामले में भी कोई विशेष परेशानी नहीं दिखाई पड़ती। तो कुल मिलाकर के अगर देखें तो कुंभ के जातकों के लिए दिन अच्छा है। जीवन साथी के स्वास्थ्य में अगर पहले से कोई परेशानी है तो जीवन साथी के स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। पार्टनर से किसी बात को लेकर के अनबन, व्यापारिक पार्टनर से किसी बात को लेकर के अनबन की स्थिति उत्पन्न हो गई है तो ये स्थिति आज और गंभीर रूप ले सकती है, तो जरा सचेत रहना होगा। लकी अंक आपके लिए दो और लकी कलर आपके लिए सफेद है। निवेश आप करें। मीन के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज षष्ठ में है। केतु के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण और आज सबसे पहले तो तुलसी जी के जड़ में आपको थोड़ा दूध अर्पित करना है, एक घी का दिया उनके सम्मुख जलाना है और प्रातःकाल तुलसी जी के कुछ पत्ते लेकर के उसे खाली पेट अपने मुंह में रख करके उसको चबाइए, लगभग पांच पत्ता। जो भी काम करिए पहले बारीकी से उसका मैनेजमेंट बैठा लीजिए, बारीकी से उसका निरीक्षण और परीक्षण करने के बाद करिए। आज जो भी काम आप करेंगे उसमें सफल अवश्य रहेंगे, पर यहां ध्यान रखना है आपको, मन की बात हर किसी से शेयर नहीं करनी है। दिन फायदा देने वाला है, सफलता आपको मिलेगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन को अच्छा कहूंगा। आज बहुत अधिक दिखावा, जैसे क्रेडिट कार्ड इत्यादि लेकर के जाना, व्यर्थ के पैसे लेकर के दिखाना, फालतू के दिखावे से आज आपको बचना है। अपनी चीजों को छुपा करके रखिए, नहीं तो नजर लग जाएगी आज। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। जीवन साथी से सहयोग मिलेगा। अगर अनबन की स्थिति थी तो भी सुधार होगा उसमें। विद्यार्थियों को सफलता मिलने वाली है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो किसी शारीरिक परेशानी से जूझ रहे थे तो मुक्ति मिलेगी, मानसिक तनाव से भी मुक्ति मिलेगी। लकी अंक आपके लिए आज तीन और लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश आप भी कर सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।